दोस्तों, अभी के टाइम में इंडिगो और एयर इंडिया ऐसी दो airlines हैं जहां पर बहुत सारी वैकेंसीज आ रही हैं और अगर आप Airline Airport में जॉब पाना चाहते हैं तो इन दो में से जब भी कोई वैकेंसी आए तो आपको मिस नहीं करना चाहिए, आपको उसे अटेंड ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों, वैकेंसी दो तरह की होती है। एक होती है नॉर्मल वैकेंसीज, जिसमें सबसे पहले आप अप्लाई करेंगे अगर आप एलिजिबल हैं, और उसके बाद अगर आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्ट होता है तो आपको इंटरव्यू के लिए इनविटेशन मेल आता है। दूसरी वैकेंसी होती है वॉक इन इंटरव्यू, जिसमें कि आपको अप्लाई तो करना होता है लेकिन इनविटेशन के लिए वेट नहीं करना होता है। अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कीजिए और अप्लाई करने के बाद जो भी आपको कोड मिलता है, डिटेल मिलता है, उसे नोट कीजिए और डायरेक्टली चले जाइए इंटरव्यू के प्लेस पे जहां पर इंटरव्यू हो रहे हैं। सो फ्रेंड्स, आपने अगर मेरे पिछले video को देखा होगा तो आपने देखा होगा कि नवंबर के महीने में जितने भी वॉक इन इंटरव्यू होने वाले थे Indigo airlines में, मैंने सबके बारे में अपडेट दिया था और उम्मीद करता हूं कि आपने एटीन्थ ऑफ नवंबर को चेन्नई, इंदौर और अमृतसर में जो ग्राउंड स्टाफ के लिए यानी कि सिक्योरिटी कस्टमर सर्विस रैंप के लिए जो भी वॉक इन इंटरव्यू कंडक्ट हुए थे उसे आपने अटेंड किया होगा। सो फ्रेंड्स, इसके बाद अभी जो जानकारी है उसके अकॉर्डिंग तीन और वॉक इन इंटरव्यू कंडक्ट होने वाले हैं Indigo airlines में, जिसे आपको बताना ज़रूरी है क्योंकि अगर आप मेरे पिछले वीडियोज़ को, जो कि मैं हमेशा अपलोड करता हूँ, अगर मिस कर गए होंगे तो दोस्तों अगर आप ये video देख लेते हैं तो आप यहाँ पर इंटरव्यू अटेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों, भोपाल, हैदराबाद और पुणे में ये वॉक इन इंटरव्यू कंडक्ट होने वाले हैं Indigo airlines में, जिसके रिगार्डिंग आज के इस video में मैं आपको अपडेट दूंगा। तो दोस्तों, अगर आप Airline Airport में जॉब पाना चाहते हैं, बनना चाहते हैं ग्राउंड स्टाफ या फिर केबिन क्रू, तो चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिएगा। इसी तरह के वेरी इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। और Airline Airport के जॉब के अलावा अगर कोई जॉब ढूंढ रहे हैं आप, तो मैं आपको रिकमेंड करता हूं एक मोबाइल एप्लीकेशन, लिंक उसका video के डिस्क्रिप्शन में है। जाइए लिंक पे क्लिक करके मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिए और जॉब ढूंढना चालू कीजिए। दोस्तों, वैकेंसी कहाँ कहाँ की है और डेट टाइम प्लेस जानने से पहले सबसे पहले ये जानते हैं कि उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। ग्राउंड स्टाफ के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो अभी आप देख पा रहे हैं video के स्क्रीन पे। सबसे पहले आप चेक कर लें कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं कि नहीं। तो अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं दोस्तों, तो अब आइए आगे बढ़ते हैं। सो फ्रेंड्स, भोपाल की ये जो वैकेंसी है सिक्योरिटी कस्टमर सर्विस रैंप के लिए, ये कंडक्ट होने वाली है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर को। डेट, टाइम और प्लेस आप देख पा रहे हैं video के स्क्रीन पे। इसके बाद जो दूसरी वैकेंसी है फ्रेंड्स, वो है हैदराबाद में। जो वॉक इन इंटरव्यू है ये कंडक्ट होने वाली है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर को, जिसका रजिस्ट्रेशन टाइम नाइन टू इलेवन और इंटरव्यू का टाइम है टेन टू इवनिंग सेवन। एड्रेस आप देख पा रहे हैं video के स्क्रीन पे, होटल लेमन ट्री। और दोस्तों, लास्ट वाली जो वैकेंसी है वो है पुणे में, जो कि कंडक्ट होने वाली है ग्राउंड स्टाफ यानी सिक्योरिटी कस्टमर सर्विस रैंप के लिए। दोस्तों, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का टाइम है टेन टू इलेवन और इंटरव्यू का टाइम होगा इलेवन टू सेवन। एड्रेस आप देख पा रहे हैं video के स्क्रीन पे। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है दोस्तों, आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, English speaking, communication skill, body language, इन सब पे ध्यान दीजिएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने और भी वीडियो का लिंक दे रखा है, जाकर वहां पर देखिए। और अब बात करते हैं कि एप्लीकेशन प्रोसेस, क्योंकि दोस्तों मैंने बताया कि आप डायरेक्टली यहाँ पर जाकर इंटरव्यू नहीं दे सकते हैं, आपको सबसे पहले अप्लाई करना होता है। तो अप्लाई करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मैंने दिया है आप उसे क्लिक करेंगे, इस तरह का वेब पेज खुलेगा और आपको यहाँ पर ईमेल आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन करना है और लॉगिन करके आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद जो कोड मिलेगा उसे नोट कीजिए और उसे अपने रिज्यूम पर लिख दीजिए और जो भी डॉक्यूमेंट्स अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो के स्क्रीन पे, इन सबको लेकर तैयार होकर आप चले जाइएगा जहां भी आप जाना चाहते हैं इंटरव्यू के लिए। उम्मीद करता हूं वीडियो काम का लगा होगा। इंटरव्यू की तैयारी अगर करनी है तो ऊपर वाली वीडियो को देखें और बाद बाकी जानकारी के लिए नीचे वाले वीडियो को ज़रूर देखें।